क्या आपके खाने में प्रोटीन प्रॉपर मात्रा में है? क्या आप अपने खाने से संतुष्ट हैं? क्या आपको लगता है कि आपके खाने में विटामिन्स की सारी टाइप्स मौजूद है? अगर आपको ऐसा लगता है कि आप अपने डाइट से पूरी तरह सेटिस्फाइड हैं और फिर भी आपको हेयर डैमेज हो रहा है तो फिर आप गलत हैं। आपका खाना आपको पोषण नहीं दे रहा है। यस yes, हम जो महँगे महँगे खाने आजकल खाना खाते हैं, इतना महँगा मार्केट में वेजिटेबल्स, फ्रूट्स सारी चीज़ें इतनी महँगी आती हैं, उसको लेकर हम आते हैं, इतने प्यार से बनाते हैं और बहुत मज़े लेके खाते हैं, लेकिन होता क्या है, फिर भी हमें स्किन इश्यूज होते हैं, फिर भी हमारे नेल्स टूटते हैं, फिर भी हमें हेयर लॉस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। अगर ये प्रॉब्लम्स है तो फिर कहाँ है वो पोषण? वो पोषण हमें मिलता क्यों नहीं? ये बहुत बड़ा रीज़न है, बहुत बड़ा क्वेश्चन है, हमें पूछना चाहिए अपने आप से। हम सभी आमतौर पे बात करने के टाइम हम सब बोलते हैं, यार आजकल के चीज़ों में पहली वाली गुण कहाँ रहे। पहले के लोगों के स्किन देखिए, आपको याद होंगे आपके नानी दादी के स्किन, इवन मेरी नानी की स्किन बहुत अच्छी है और वो अल्जाइमर पेशेंट है, फिर भी आज भी उनकी स्किन चमकती है। उनके बाल बहुत टाइम तक बहुत मजबूत रहे, बहुत घने। और आजकल वो चीज़ देखने को नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता? कारण यही है, पोषण। हमारे बॉडी में वो सारी चीज़ें उस मात्रा में नहीं पहुंचती जितना हमें चाहिए होता है। हमारे हेयर को उसके ग्रोथ के लिए, उसके डैमेज प्रोटेक्शन के लिए प्रॉपर अमाउंट में अमाइनो एसिड्स चाहिए होते हैं, प्रॉपर अमाउंट में, प्रॉपर मात्रा में सभी प्रकार की विटामिन्स चाहिए होती है, लेकिन हमारे खाने से वो सारी चीज़ें निकल चुकी होती हैं। क्यों? क्योंकि वो जो खेत से आते हैं सब चीज़ें, वो खेत में ऑलरेडी उतने केमिकल्स, फर्टिलाइजर्स मिले होते हैं। जो वेजिटेबल्स बच के आते हैं उसमें भी केमिकल का छिड़काव किया जाता है, फिर वापस उसको स्टोरेज में भी डाला जाता है। फिर हम बड़े प्यार से जाके मार्केट में या मार्ट में जाके खड़े हो जाते हैं एंड वो फ्रेश फ्रेश देख देख कर खरीद लेते हैं। भैया 10-15 दिन पहले टूटा हुआ वेजिटेबल फ्रूट्स आज तक फ्रेश है, सोचो कितने केमिकल्स डालते होंगे वो। Very dangerous situation is going on now. हमें इस चीज़ से सतर्क होना है। आज के डेट में अगर आप फूड सप्लीमेंट नहीं ले रहे हैं तो आप बहुत बड़े खतरे को बुला रहे हैं।
आपको पता है जिंक की कमी से हमारे बॉडी में कैंसर हो सकता है। ये बहुत बड़ी बात है। और कोई भी डॉक्टर आपको बीमारी से बचा लेगा, लेकिन आपको ये नहीं बताएगा, नहीं बता सकता, वो बता भी नहीं सकता क्योंकि उसकी पढ़ाई ही न्यूट्रिशनल बेस पे नहीं हुई है, डिजीज्ड बेस पे हुई है। तो डॉक्टर आपको बीमारी से बचा सकता है, वो क्योर कर सकता है, वो आपको प्रिवेंट नहीं कर सकता। मेरे खुद के पापा डॉक्टर हैं, लेकिन मेरे पापा ने क्या मुझे बीमारियाँ होने से बचा बचा लिया? नहीं बचा पाया। क्यों? क्यों? क्योंकि उन्हें बीमारियों से क्योर करने की उन्होंने पढ़ाई की है। उन्होंने ये नहीं पढ़ा कि बीमारियों से कैसे बचाया जाए, अदरवाइज वो डॉक्टर नहीं बनते, कोई भी डॉक्टर नहीं होता। तो आप जब भी सोचो, आप क्या पालक खाने से पहले क्या आप डॉक्टर को पूछते हो कि क्या मैं पालक खा सकता हूँ या खा सकती हूँ? क्या आप फ्रूट्स खाने से पहले पूछते हो कि डॉक्टर क्या मैं एप्पल खा सकता हूँ? आपको पता होता है एप्पल आपके लिए अच्छा है तो आप खाते हो। Food supplement is very essential because आज के डेट में हम कोई भी चीज़ प्योर नहीं खा रहे। दस पंद्रह दिन पुरानी चीज़ें हम तक पहुंचती हैं, फिर हम उसे ओवर कुक करते हैं या नॉर्मल कुक भी कर देते हैं, तो ऐसे भी एटी परसेंट हम उसे जला दिए, सारे न्यूट्रिएंट्स को मार दिए, फिर हम उसे खाते हैं। उससे क्या होता है, आपका बस पेट भरता है, बस, उससे ज़्यादा और कुछ नहीं होता। यही रीज़न है कि हमारे बालों में वो पोषण ही नहीं है जिसके वजह से हमारे बाल मजबूत हो पाए। आपको क्या करना है इसके लिए, आपको अपने शरीर को प्रॉपर न्यूट्रिशन देना है। अब ये इतना बड़ा टॉपिक है कि मैं इसको पार्ट वाइज लेकर आऊँगी। आज जो मैं बता रही हूँ ये सिर्फ आ, मैं न्यूट्रिशन बेस के लिए बता रही हूँ, आपको क्या-क्या करना है और क्या खाना है क्या नहीं खाना। और इसके बाद जब मैं वीडियो लेकर आऊँगी, मैं फ्री रेडिकल्स पे लेकर आऊँगी, जिसके जो बहुत ही बड़ी और अहम वजह है बहुत बड़ी बड़ी बीमारियों की, और उससे कैसे बचा जाए, क्या लिया जाए, वो भी मैं आपको पूरा पढ़ाऊँगी, समझाऊँगी। आपको अपने सेहत के बारे में जानकारी होनी चाहिए, आपको जानना चाहिए कि आप क्या करें कि आप बीमारी से खुद को भी बचाएं, अपने परिवार वालों को भी बचाएं। तो फूड सप्लीमेंट की जहाँ तक बात आती है तो आपको अपने फूड सप्लीमेंट में विटामिन सी और मल्टीविटामिन्स का प्रयोग करना चाहिए, जिसमें जिंक की मात्रा हो, जिसमें बायोटिन हो। प्लस आपको अपने फूड में protein powder, all plants protein powder शामिल करना चाहिए। Just in case if you are non vegetarian, तो आप जिस दिन नॉन वेज खाते हो आप उस दिन वो चीज़ स्किप कर सकते हो। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है मैं जो कहना चाहूँगी वो ये है कि अगर आप यूरिक एसिड आपका अगर बढ़ा रहता है तो आप प्रोटीन पाउडर लेने से पहले अपने यूरिक एसिड की जांच ज़रूर कराओ और अपने डॉक्टर से संपर्क करने के बाद ही किसी भी प्रकार का प्रोटीन यूज़ करो।
तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने डाइट में एक अच्छे प्रोटीन की को शामिल करो, मल्टीविटामिन को शामिल करो और विटामिन सी को शामिल करो। अगर आपके डाइट में इन सारी चीज़ों की कमी नहीं होगी तो आपको हेयर लॉस का सामना नहीं करना पड़ेगा। थोड़ी सी और जानकारी देना चाहती हूँ कि आपको नेचुरल चीज़ें जो है वो उसमें क्या खाओगे आप, तो आप फ्रूट नट्स ज़रूर शामिल करो। नट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आलमंड्स हुआ, आप सनफ्लावर के बीज खा सकते हो, सीड्स ऑफ सनफ्लावर एंड अलसी के बीज खा सकते हो, फ्लैक्स सीड्स ओमेगा के लिए बहुत ही ज़रूरी है हमारे बॉडी में, ओमेगा हमारी स्किन और हेयर के लिए। देन आप चिया सीड्स ले सकते हो, वो आपको फैट लॉस भी कराने में हेल्पफुल है और आपके बालों को भी अंदर से मजबूत रखता है। और मैं बहुत टाइम से फ्लैक चिया सीड्स लेती आ रही हूँ और इसका असर आपको दिख रहा है। मेरी मैं, मेरे दो बे, मेरी दो बेटियां हैं और डिलीवरी के बाद भी कुछ दिनों तक जो नॉर्मल हेयर लॉस होता है उसके बाद बंद हो गया। आपको अपने डाइट पे बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। आपके डाइट अगर प्रॉपर हो गई तो आप वैसे ही 80% अपने बाल के हेयर लॉ हेयर लॉस से आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाओगे, बिल्कुल नहीं होगा। और अगर उसके बाद भी होता है तो उसके लिए भी मैं वीडियो लेके आने वाली हूँ ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके कि किस तरह से आप अपने हेयर लॉस को बचा पाओ। ठीक है, क्योंकि क्या है ना कि hair loss is a very big topic. अगर मैं आपको दो चार पेस्ट बता दूं कि आप लगा लो और hairdamage ठीक हो जाएगा, तो मुझे भैया बता दो आप कौन सा पेस्ट लगाना चाहोगे और आपको खुद में अंदर से कहाँ से फीलिंग आती है कि आप कोई भी पेस्ट लगा के आप बिल्कुल से एकदम से हेयर को आप जड़ों से उगा लो उगा लोगे। Ginger is good, onion is good, but still अगर आप अंदर से क्या पोषित नहीं हो तो क्या आप बाहर से अपने बालों को उगा पाओगे? बिल्कुल नहीं उगा पाओगे, वो आएगा ही नहीं। फिर आप बोलोगे अरे यार कैसा फेक पेस्ट बता दिया, कुछ भी बताते हो आप लोग। सो, मैं बिल्कुल भी कुछ भी फेक यहाँ पे नहीं करना चाहती। मैं कुछ भी आम, कोई भी जा पेस्ट नहीं, जो पेस्ट बताया जाता है वो गलत नहीं होता, लेकिन अगर आपके अंदर का शरीर ही कमज़ोर है, आपका बाल का जड़ ही कमज़ोर है, तो फिर वो ऊपर से लगा के कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो सेकंड सेकंड पार्ट में बहुत जल्द लेकर आऊँगी, बहुत जल्द मैं एक दो दिन में ही आ जाएगा कि आप फ्री रेडिकल्स को अपने बॉडी से कैसे निकालो, क्या है फ्री रेडिकल्स और एंटीऑक्सीडेंट का क्या यूज़ है आपके फ्री रेडिकल्स को हटाने में, आपके स्किन को बढ़िया बनाने में और आपके हेयर लॉस को ख़त्म करने में। तो नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.